तो दोस्तों देखो, हमने यहाँ पर बोर के तीनों पॉस्चिलेट्स लेखे हुए हैं अब ज़रा हम इन पॉस्चिलेट्स का इस्तेमाल करते हैं हम सबसे पहले रेडियस कैल्कुलेट करते हैं किसी भी और्बिट की जिसमें एलेक्टरॉन घूम रहा है तो इसके लिए एक बहुत सिंपल ट्रेक लगानी है आपको देखें, रेडियस वर्ड जो है, यह एंड होता है S पे S का मतलब ले लिजे, सबस्टिटूशन क्या सबस्टिटूट करें, तो उस्तों बना देखिए न फर्स्ट वाले में भी आप देख रहे हो, V है, R है सेकंड वाले में भी देख रहे हो, आप V है, R है और आपका उदेश है, रेडियस निकालना, तो क्यों नब V को सबस्टिटूट कर दिया जाए, V को हटा दिया जाए, V को V e square की value निकाली तो मुझे M को भेजना पड़ेगा R को भेजना पड़ेगा R चला जाएगा उपर Z e square के पास में और M चला जाएगा यहाँ पे तो चलो इसको बीच में यहाँ पे बैठा देते हैं 4 pi M epsilon not r square और क्या करें दो बोला रुख जाओ second वादा ले लो M v r equal to n h upon 2 pi इसमें से भी v की value निकाल लो v की value आ जाएगी n h upon 2 pi देखे m और r को मैं shift कर देता हूँ यहाँ पे यह v की value आ गई बस यह v की value यहाँ पर substitute कर दो first postulate में से मिली गई चीजों को second postulate से मिली गई चीजों से substitute कर दो यहाँ पर हम लिख देते हैं n h upon 2 pi m r क्योंकि यह square है तो मैंने यहाँ पे square कर दिया equal to z e square r upon 4 pi m epsilon not r square अब देखिए यह हमारा काम हो गया तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं space create करते हैं और work out करते हैं तब तक आप देखिए कितनी आसानी से मैंने substitute कर लिया first में से v square की बदले में second का v डाल दिया और उसको इस तरह से express कर दिया अब देखते हम क्या होगा यहाँ पर हो रहा है n square h square यहाँ पर हो रहा है n square h square divided by 4 pi square m square r square यहाँ पर क्या हो रहा है z e square z z z z e square r upon में 4 pi m epsilon dot r square कौन सी चीज सेम दिख रही है सब से पहले तो 4 सेम दिख गया cancel कर दिया r square नीचे दिख रहा है cancel कर दिया pi यहाँ पर है और यहाँ पर pi square है m square यहाँ पर है m यहाँ पर है क्योँअ पर pi से pi square को काटा जाए और एक pi छोड़ दिया जाए क्यों न M से M square को काटा जाए और M छोड़ दिया जाए और कुछ cancel हो रहा है नहीं नहीं और तो कुछ भी cancel नहीं हो रहा है तो ठीक है हमें R की value निकालनी है बाकी सारे लोगों को उठा के उधर ले जा दिया नीचे से आ रहा है epsilon naught epsilon naught N square X square और कौन ZE square नीचे चला गया नीचे पहले से कौन पड़ा है पाई है M है और ZE square उसके साथ में आ गया ये किसकी value आ गई हमारे R radius की value आ गई देखे कितनी आराम से आ गई सिर्फ 10 step लिए first में से V square लिख लिए second में से V लिख लिए वी की value उठाके उसके अंदर डाल दी थोड़ा से calculation कर दिया जो common थे उनको cut कर दिया और जब adjust किया तो हमारे पास में formula आ गया इस formula की विशेश्था क्या है ये बताता है R is proportional to N square R is proportional to 1 upon Z क्योंकि बाकी सारी चीज़ें constant हैं और हमारे काम की जीज़ें सिर्फ यही दो है कौन-कौन एक तो N square एक Z क्योंकि ये variables हैं तो हमने इनको लिख लिए यहाँ पे R is proportional to N square means क्या radius उसकी ज़्यादा होगी जिसका shell number ज़्यादा होगा अगर हम एक atom में अलग-अलग shells को compare करे और उनकी radius compare करे तो जितनी भी higher shells होगी उनकी value उनमें radius की value ज्यादा हो जाएगी तो हमने बोला अच्छा कैसे तो देखिए माली जीए कोई atom है ये इसकी first shell है इसी atom की second shell है तो obvious बात है हम बगाई ही रहे हैं बड़ी-बड़ी radius उसकी लेकिन formula भी समझाता है अगर आप n equal to 1 रखते हैं तो ये 1 का square होगा लेकिन जब आप 2 रखेंगे तो ये 2 का square 4 हो जाएगा R की value चार गुना हो गई मतलब second shell की radius first shell की radius ये हमेसा चार गुनी हो गई इसी तरह से अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर आप देखोगे कि 1 upon z 1 upon z, z क्या है atomic number, protons की संख्या atomic number जिसका ज्यादा होगा मतलब होते हैं higher elements जैसे hydrogen, उससे बड़ा helium helium से बड़ा lithium, lithium से बड़ा berilium तो हम समझ गए कि जैसे atomic structure, atomic table में periodic table में हम आगे बढ़ते हैं वैसे वैसे z की value बढ़ती चली जाती है तो जब z की value बढ़ती है तब r की value कम हो जाती है क्योंकि इनके बीच में inverse relation है direct relation नहीं होकर कि इनके बीच में inverse relation है inverse relation के करण में z की value जब बढ़ेगी मतलब जब hydrogen से helium को जाएंगे तो radius कम हो जाएगी for the same shell किसके लिए same shell के लिए अगर first shell of hydrogen को हम compare करेंगे first shell of helium से तो हमें मालूम चलेगा hydrogen की first shell की radius ज्यादा है क्योंकि उसका z कम है देखिए दोनों conclusion यहाँ से निकल गए जो कि हमारे काम आ रहे है यह सारे comparative numerical तुलनात्मक numerical में काम आते हैं ऐसे numerical board को बहुत पसंद है और वहर बार देता है क्योंकि उसमें ज़्यादा calculation नहीं करनी formula का भी ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना सिर्फ आपको यह concept समझना है कि कौन सी चीज inversely proportional है और कौन सी चीज directly proportional है तो वहाँ पर जो भी बदलावाएगा वो multiple के रूप में बदलावा जाएगा मैं numerical cream में बता दूँगा